Welcome class ninth. तो this is the lecture 8। तो ये लेक्चर 8 है आपका। This is your lecture 8। तो ये एक थ्योरम है, थ्योरम 6.7 आपको NCERT बुक में दिख रही होगी, आप वहाँ से देख सकते हो। The sum of the angles, ये आपने बहुत बार की है, इसको एंगल सम प्रॉपर्टी बोलते हैं। This is the angle sum property. Sum of the angles of the triangle is 180 degree. ठीक है जी, आपने ऐसे एक ट्रायंगल बनानी है तो जिसके हमने प्रूव करना है angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equal to 180 degree. ठीक है, ये चीज़ हमने प्रूव करनी है। ठीक है जी, पहले हम इसको थोड़ा सा करते हैं, आपको बताया ये किया हुआ है आपकी बुक पे, ऐसे ही किया हुआ है, तो मैं इसमें भी आपको हिंट दे देता हूँ, करके भी दिखा दूंगा ये कैसे होता है। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहले हमें ये एक ट्रायंगल बनानी है, दिस इज द ट्रायंगल। तो उस पर आपने लिखना है 1 2 3। तो हमने 2 प्रूव करना है, to prove angle 1 angle 2 angle 3 is equal to 180 degree. Construction करनी है आपने, कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन के लिए आपने एक ये वाली लाइन जो ये बनी है ना, ये एक्स वाई, एक्स वाई को पी क्यू आर के पैरेलल ड्रॉ करनी है। कंस्ट्रक्शन में क्या करना है, draw X Y is parallel to Q R. X Y को हमने क्यू आर के पैरेलल ड्रॉ करना है। ठीक है जी, तो अगर एक्स वाई को आप, अब प्रूफ शुरू हो जाएगा। प्रूफ में हम क्या करेंगे, मैंने बताया था कि जब भी, जब भी दो पैरेलल लाइंस में जेड बनता है, ऐसे जेड, ये देखिए आप ऐसे जेड बनेगा, जब भी ये जेड बनेगा तो उसके बीच वाले एंगल, जैसे ये वाला एंगल इसके इक्वल आएगा। इसका मीन क्या हुआ कि angle 4 is equal to angle 2, angle 4। मैं ये आपको आइडिया सा दे रहा हूँ, किया हुआ है सब कुछ यहाँ पे, ठीक है, आइडिया दे रहा हूँ कि कैसे करना है। ठीक है, इसके मैं टिप्स बता रहा हूँ। अगर ऐसे पूठी, अ, उल्टी जेड बन जाए तो भी, अगर सीधी जेड बने तो भी, अगर उल्टी जेड बन जाए तो भी, तो यहाँ पे angle 5 is equal to angle 3, तो ये भी इक्वल होते हैं। इसको बोलते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। ठीक है जी, इसको alternate interior, pair of alternate angles, ये लिखा हुआ पेयर ऑफ अल्टरनेट एंगल्स। ठीक है, इसको बोलते हैं अल्टरनेट इंटीरियर, ये पेयर अल्टरनेट एंगल्स हैं, दीज आर अल्टरनेट एंगल्स। ठीक है, ये both, both are alternate angles. ठीक है जी, अब ये एक लाइन है, दिस इज द लाइन, ये वाली एक पूरी एक लाइन है। ये लाइन पे जितने भी एंगल्स बनेंगे उनका सम क्या होगा, 180 degree. Angle 4 plus 1 plus 5 is equal to 180 degree. Angle 4 plus 1 plus 5 is equal to 180 degree. तो ये क्यों है, ये एक ट्रांसवर्सल लाइन है, ठीक है। लाइन पे जितने भी एंगल्स बनेंगे उनका सम, इसको बोलेंगे लीनियर पेयर, लीनियर पेयर। तो ये लीनियर पेयर है, तीन बन जाए, चार बन जाए, जितने भी एंगल्स इसमें बनेंगे सब पेयर्स में होते हैं। लीनियर पेयर, एक लाइन पे बने हुए एंगल का सम 180 डिग्री होता है, ये हमारी कंडीशन है। तो फोर किसके इक्वल था, टू के, फोर को हम टू लिख देंगे, यहाँ पे फोर को टू लिखा गया, वन को वन ही रहने दिया, फाइव को थ्री, तो यही है one plus two plus three is equal to one eighty. यही हमें प्रूव करना, बड़ा आसान काम है, कोई मुश्किल नहीं है। एक ट्रायंगल बनानी है आपने सबसे पहले, उसके बाद ट्रायंगल के ऊपर एक पैरेलल लाइन बनानी है नीचे वाली, जिसके मर्जी आप पैरेलल बनाइए, एक पैरेलल लाइन बनानी है और पैरेलल लाइन जो भी बनेगी उस पर लाइन का सम ऑफ एंगल की प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है, pair, pair of linear pair की, पेयर ऑफ एंगल्स, ठीक है, sum of pair of angles of line, ठीक है, लीनियर पेयर उसे बोलते हैं। तो उसका सम होता है 180 डिग्री, तो वो 180 डिग्री हो जाएगा। तो उसके बाद आपने जो भी अल्टरनेट एंगल्स बनेंगे उनको लिख के तो प्रूव कर देना है। ये इतना सा काम है, ये आपने किया हुआ है, ये थ्योरम आ भी जाए तो आपने इसको करना है, अच्छे से करना है, ठीक है। तो ये पहली बात हुई आपकी। दूसरी बात आपकी क्या है, दूसरी जो है वो क्या है, तो अब दूसरी हमारे पास एक प्रॉपर्टी है, एक थ्योरम है, ये देखिए, ये मैं यहाँ से ही आपको बता देता हूँ। ये क्या कहता है, जैसे ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये कहता है कि जो भी एक्सटीरियर एंगल है एक ट्रायंगल के exterior angle, exterior angle means ये वाली एक ट्रायंगल है, दिस इज द ट्रायंगल, तो इसको लाइन को मैं ऐसे बढ़ा दूं तो ये भी एक्सटीरियर है, ये भी एक्सटीरियर है, ठीक है। इसको ये वाली एक ट्रायंगल है, अगर मैं इस लाइन को ऐसे बढ़ा दूं ऐसे ये वाले, तो ये भी एक्सटीरियर है और ये भी एक्सटीरियर, ये ट्रायंगल से बाहर के एंगल्स हैं, ट्रायंगल के बाहर वाले एंगल हैं, ठीक है जी। ये वाला एक्सटीरियर एंगल एक की बात करते हैं हम, बाकी सब बन सकते हैं, आपने समझ लेना है उसको। ये एक ये जो एंगल है, एंगल फोर है, वो क्या है, प्रॉपर्टी हमारे पास क्या है, इसकी प्रॉपर्टी आपने याद रखनी है क्योंकि बिकॉज प्रॉपर्टीज लगेंगी आगे, ठीक है। जैसे पहली वाली प्रॉपर्टी है, जो पहली थ्योरम है, उसको क्या बोलेंगे, ये वाली angle sum property, angle sum property of triangle is equal to 180, इसको एंगल सम प्रॉपर्टी बोलते हैं, ठीक है। Sum of the angles of triangle, angle sum property लिख देते हैं हम इसे। ये क्या है, ये इस प्रॉपर्टी का नाम है sum of interior angle, sum of two opposite interior angle is equal to the exterior angle. ये एक्सटीरियर है और इसके अपोजिट ये वाला छोड़ना है, ये वाला इसके साथ वाला नहीं लेना, बा-, इसके अपोजिट, अपोजिट का मतलब इससे सामने वाले, ये वन प्लस टू, ठीक है। सम ऑफ इंटीरियर टू, दो ही, तीन नहीं दो, टू Opposite interior angle is equal to the exterior angle, ठीक है। तो ये बाहर वाले एंगल जो है वो किसके इक्वल होगा, ये दो सामने वाले अपोजिट, ठीक है, इंटीरियर एंगल के सम के equal. Four is equal to one plus two होगा, ठीक है जी। ये वाला दोनों एंगल्स का सम किसके इक्वल होगा, ये बाहर वाले एंगल के साथ। अब इसकी बात करते हैं तो समझ आ गई। अगर इसकी बात करेंगे तो ये वाला एंगल सपोज ए है तो ये किसके इक्वल होगा, ये दोनों, ये, ये वाला छोड़ना है आपने, ये वाला और ये वाला, इन दोनों के सम के इक्वल, साथ वाला नहीं करना है, बाकी दोनों के सम के इक्वल, ठीक है। ये वाले एंगल की बात करें तो ये वाला एंगल किसके बराबर इक्वल होगा, ये वाला वन एंगल, तो इन दोनों के, ठीक है, इन दोनों के, ये वाला छोड़ना है साथ वाला, बाकी दोनों के सम के, बड़ा सिंपल सा फंडा है, ठीक है जी। तो ये हमारे दो प्रॉपर्टीज कह लो, दो थ्योरम्स कह लो, ठीक है, जो भी आप इसको आपने याद रखना है, ये दोनों ही एप्लीकेबल होंगी, तो दोनों ही आपको लगानी पड़ेंगी। और हो सकता है मे बी पॉसिबल कि इसकी जो ये वाली थ्योरम है इसका प्रूफ भी आपको आ जाए। प्रूफ में क्या करना है आपको बताया गया है, पहले हमने टू प्रूफ लिखना है ये वाली चीज़, फिर हमने कंस्ट्रक्शन लिखनी है, फिर हमने प्रूफ शुरू कर देना है। प्रूफ शुरू करने में आपने ये लीनियर पेयर एक बनाना है, ठीक है, और दो, दो आपने अल्टरनेट एंगल करने हैं, तो ये आपका प्रूफ हो जाएगा, ठीक है, फिल कर देनी वैल्यूज हो जाएगा, ठीक है जी। तो ये आपका काम था इतना। अब आपके पास एक्सरसाइज है 6.3, जिसका पहला सम आपको दिख रहा है, आपकी बुक के ऊपर भी होगा, आपने उसको देखना है अच्छे से। पहला सम है इन फिगर 6.39, ये वाली फिगर जो है इस पे आप इसको देखिए, क्यू पी, क्यू पी ये वाली जो इधर जा रही है, and Q R of triangle P Q R, ये पी क्यू आर के कोई प्रोड्यूस किए गए पॉइंट्स हैं जैसे एस एन टी, तो ये इन्होंने दो पॉइंट्स प्रोड्यूस किए हैं, ये बाहर वाला एंगल बनता है, ये भी बाहर वाला एंगल बनता है रिस्पेक्टिवली। इफ ये 135 है, ये 110 है, तो फाइंड करना है P Q R, P Q R, तो ये वाला एंगल आपने फाइंड करना है, ठीक है जी। पी क्यू आर आपने P R Q, P R Q ये वाला पी आर क्यू बोला है, ठीक है, पी क्यू आर नहीं, P R Q, P R Q angle आपने फाइंड करना है, ठीक है जी। तो कोई बात नहीं, ये दोनों एंगल जो भी हमें दिए गए हमने फाइंड हो सकते हैं, पॉसिबल है, तो इसको हम देखते हैं, ठीक है जी। ये वाली हमारे पास डायग्राम है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लें।
चलिए यहाँ तक है, ठीक है जी। इसको हमने थोड़ा सा बड़ा कर लिया है कि आपको आसानी हो दिखने में, ठीक है। ये आपको मेरे ख्याल से दिख रहा होगा अब। तो हमने एंगल कौन सा फाइंड करना था, ये वाला, ये पहले हमने बता के आए हैं, ये वाला एंगल आपने फाइंड करना है, ठीक है जी। बड़ा सिंपल काम है, मुश्किल कुछ भी नहीं है। तो ये 135 एंगल जो है, मैं अब इसको थोड़ा सा अपने तरफ से ऐसे ड्रॉ करता हूँ, देखिए आप, ये मैं ड्रॉ कर लिया, ये मैंने इसको देखकर इससे ड्रॉ कर लिया। पहले मैं इसकी बात करूँगा, ये वाले, इसको मैं इसके नेम दे दूंगा, ये 1, ये 2, ये 3। तो हमने 2 फाइंड करना है, फाइंड करना है एंगल नंबर 3, तो ये हमने फाइंड करना है, ठीक है जी। एंगल नंबर 3 जो है वो हमने फाइंड करना है। तो 135, जो 135 डिग्री है वो किसके इक्वल होगा, ये वाले छोड़ना, 2 प्लस 3 के। तो ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, इसको प्रॉपर्टी लगाएंगे अभी हम, तो क्या लिखेंगे, 135 is equal to angle 2 plus angle 3। तो एंगल 2 प्लस एंगल 3 के बराबर इक्वल होगा, बिकॉज यही छोड़ना है हमने, बाकी दोनों लिखने हैं। इसको प्रॉपर्टी क्या का नाम, नाम लिखेंगे हम, sum of two opposite interior angle is equal to the exterior angle, ठीक है। तो ये वाली हमारे पास एक प्रॉपर्टी है, sum of two opposite interior angle is equal to the exterior angle, ठीक है। जहां हम बोलेंगे exterior angle is equal to the sum of the two opposite interior angle, उल्टा कर दें इसको, लाइन यही रहेगी, चेंज नहीं कुछ भी होगा। तो ये बन गया हमारे पास। सिमिलरली ये नंबर 1 हो गई, दिस इज नंबर 1, ठीक है। अब सिमिलरली इसको ये 110 है, तो 110 यहाँ पे इसकी अगर डायग्राम बनाई जाए, अगर सपोज मैं यहाँ पे इसकी डायग्राम बनाता हूँ तो ये क्या आएगा, इसकी छोटी सी डायग्राम ऐसे बना देते हैं, ये 110 है, तो ये हमने एंगल 1 माना, ये 2 हुआ, ये 3 था ऑलरेडी पहले ही, तो इसका क्या होगा, 1 plus three is equal to one plus three is equal to one hundred ten, one plus three one hundred ten is equal to angle 1 plus angle 3, ये नंबर 2 हुआ। तो इसके मैं ऐसे ही इसको, ये वाली इसकी सेम प्रॉपर्टी है, दोनों की सेम प्रॉपर्टी है, तो इसको मैंने ऐसे ही रहने दिया, ठीक है, इसको कुछ नहीं चेंज किया। अब फ्रॉम 1 एंड 2, अब फ्रॉम वन एंड टू। तो इसको क्या करेंगे हम, सब्ट्रैक्टिंग, सब्ट्रैक्टिंग करेंगे इसको, ठीक है जी। इसको सब्ट्रैक्टिंग करने के क्या बनेगा, देखिए यहाँ पे माइनस का साइन आएगा, ये भी माइनस का आएगा, ये भी माइनस का आएगा, ये वाली चीज हुई। ये थ्री के साथ बेटे थ्री कैंसिल हो जाएगा। अब क्या बचेगा, two minus one is equal to angle two minus one is equal to जो भी हमारे पास ये आएगा, angle two minus angle one is equal to one thirty five minus one hundred ten. तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करने में क्या आएगा हमारे पास, ट्वेंटी फाइव। तो क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव डिग्री, ठीक है जी। तो एक प्रॉपर्टी होती है one plus two plus three is equal to one eighty degree, one plus two plus three is equal to one eighty degree, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम नंबर वन एंड टू से हमने एंगल सम प्रॉपर्टी लगानी है। अभी हमें एक प्रॉपर्टी और लगेगी तो उसको बोलेंगे angle one plus angle two plus angle three, angle one angle two angle three is equal to one eighty, इसको बोलेंगे एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। एंगल सम प्रॉपर्टी ये हमारी हो गई। तो अभी हम number one and two, from number one and two, one and two, one and two से हम देखेंगे कि क्या बनता है। आप ये वाली चीज स्किप भी कर सकते हो, छोड़ सकते हो इसको, ठीक है। तो यहाँ पे two plus three, two plus three यहाँ से क्या आएगा, two plus three is equal to क्या आएगा, वन एटी माइनस वन, ठीक है। यहाँ पे two plus three angle two plus angle three is equal to one eighty minus angle one, यहाँ से, ठीक है, from two one and two and three. तो वन टू थ्री से हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या आएगा, टू प्लस थ्री, ये यहाँ पे टू प्लस थ्री लिखा ना, टू प्लस थ्री की वैल्यू क्या आएगी यहाँ से निकालनी है, two plus three is equal to one eighty minus one, तो फिल कर देनी है ये नंबर वन में। तो ये क्या आ जाएगा, one thirty five is equal to, one thirty five is equal to, one thirty five is equal to one eighty minus one degree, ठीक है। तो वन इधर चला जाएगा, वन डिग्री इधर आ गया, तो वन थर्टी फाइव इस तरफ आ गया। वन एटी में से वन थर्टी फाइव बेटे आपने सब्ट्रैक्ट करने हैं, फाइव आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा हमारे पास सेवन थ्री फोर्टी फाइव, ठीक है जी। तो ये आ गया फोर्टी फाइव डिग्री। तो एंगल वन कितना हो गया, फोर्टी फाइव डिग्री। एंगल वन कितना हो गया, फोर्टी फाइव डिग्री। तो ये हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। यहाँ पे हमने इसकी डायग्राम बनाई थी उसको, ये ऊपर वाला हो गया फोर्टी फाइव। अब सिमिलरली हमने एक और एंगल निकालना है, टू प्लस थ्री, ठीक है। अब टू प्लस थ्री वाला हो गया काम, one plus three, one plus three is equal to one eighty minus two, तो ये क्या आएगा, one hundred ten is equal to one hundred ten degree is equal to one eighty minus one eighty minus, ये कौन से एंगल है, one plus three, one eighty minus जो भी बच गया वो लिखेंगे, माइनस टू, कहाँ से आया, minus two from number three and two, तो ये थ्री एंड टू से आ गया, तो टू इधर चला जाएगा, angle two is equal to one eighty minus one hundred ten, तो ये बन गया seventy degree. Angle two is equal to seventy degree, तो angle one plus two plus three कितना होगा, हमने थ्री फाइंड करना है, one plus two plus three is equal to one eighty degree, तो एंगल वन हमारे पास टू आया सेवेंटी, तो वन हमने पीछे निकाला था, वन आया था हमारे पास फोर्टी फाइव, तो ये आ गया फोर्टी फाइव, तो ये थ्री बच गया, ये वन एटी, ठीक है। Angle three is equal to one eighty minus, ये दोनों ऐड करेंगे हम, फोर आ जाएगा, सेवन प्लस फोर इलेवन, ठीक है। तो ये वाला हमारे पास पोर्शन बन जाएगा, इसको वन एटी में से वन वन फोर, ये सिक्स बनेगा, सेवन में से वन, ये सिक्स, ठीक है, सेवन में से वन, ये सिक्स, सिक्सटी सिक्स डिग्री, ठीक है। ये हमारे पास वन फोर्टी फोर कैसे आएगा, वन फोर्टी फाइव, फाइव, ठीक है, ये फाइव सिक्सटी फाइव, तो angle three is equal to sixty five degree, तो एंगल थ्री की वैल्यू आएगी हमारे पास सिक्सटी फाइव डिग्री, ठीक है जी। ये आपका क्वेश्चन था, ठीक है, जो हमने किया है। तो इसको आपने ये वाली चीज़ आप स्किप कर सकते हो, चाहो तो ये वाली चीज़ आप स्किप कर सकते हो, सब्ट्रैक्टिंग की no need, no need for subtracting. मैंने सोचा था शायद सब्ट्रैक्टिंग से कुछ बात बन जाए, आसान हो जाए, मगर इसकी कोई हमें नीड नहीं रही, इसकी नो नीड फॉर दैट, ठीक है, इसकी कोई नीड नहीं है, इससे, इसके बिना ही काम चल रहा है। वो थ्री तो इसमें से ही बना ही नहीं ना, थ्री तो हमें चाहिए था, थ्री बचा ही नहीं यहाँ पे, तो इसलिए ये वाली चीज़ आप स्किप कर सकते हो, बाकी सारा पोर्शन ऐसे ही किया जाएगा, ठीक है जी। तो ये आपकी तीनों प्रॉप-, दो प्रॉपर्टीज हैं, दोनों ही इसमें लगेंगी, पहली और दूसरी, दोनों प्रॉपर्टीज लग के ये वाला आपका आंसर आ जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। ये इन्हें फिगर, ये वाली फिगर जो आपको दी गई है, x is equal to sixty two, ये वाला फिफ्टी फोर, तो O Y and O Z the bisector of, ये बाइसेक्टर है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला एंगल एक्स वाई जेड, तो ये 54 है, तो 54 है तो ये 27, ये वाला भी 27, ये वाला भी 27, ये दोनों इक्वल होंगे बिकॉज ये बाइसेक्टर है, ठीक है। O Y is the bisector of this, ये 27 27 होगा। पिक्चर बनाएंगे फिर उसके बाद आप देखते हैं, ठीक है जी। तो ओ जेड सिमिलरली ये एक्स होगा तो ये भी एक्स होगा, ठीक है, इसको मान लेंगे एक्स एक्स है, X Y Z and this respectively. Find O Z Y, O Z Y and Y Z Y O, ये वाला एंगल आपने फाइंड करना है ऊपर वाला, और ये वाला एंगल आपने फाइंड करना है, ठीक है जी। ये दोनों एंगल्स आपने फाइंड करने हैं, तो कोई बात नहीं, हो जाएंगे अभी दोनों के दोनों ही हम कर देते हैं, ठीक है। इसके लिए हम इसकी डायग्राम पे चलते हैं, पहले ये वाली इसकी डायग्राम देखिए, इसको थोड़ी बड़ी करके मैं बनाता हूँ, आपको जो आपने फाइंड करना है आपको पता है, ये वाली चीज़ें आपने फाइंड करनी है, ठीक है। इसको थोड़ी बड़ी करके मैं ऐसे बना रहा हूँ समझने के लिए। तो देखिए ये वाला बेटे 62 है, ये वाला 54 डिग्री है, पहले तो यही आप समझ लीजिए। तो ये वाला एंगल फाइंड करना है तो बड़ा आसान है, इस एंगल सम प्रॉपर्टी लगेगी, तीसरा एंगल नहीं है, मिसिंग है, तीसरा एंगल मिसिंग है तो इसकी वैल्यू हमने जेड एंगल मिस है, ये जेड है, एक्स एंड वाई, ठीक है। तो हम लगाएंगे X plus Y plus Z, ये एंगल यहाँ पे आपने ऐसे बनाने हैं, ये वाली एंगल की प्रॉपर्टी नहीं तो पता नहीं चलता एक्स वाई जेड क्या है। Angle X plus angle Y plus angle Z is equal to 180 degree, इसको बोलेंगे एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। तो एंगल सम प्रॉपर्टी में हमारा जेड एंगल जो है वो आ जाएगा, इस ये 62 दिया हुआ है, ये 54 है, ये जेड एंगल ऐसे ही रहेगा, ये 180 हो गया। अभी ये 4 प्लस 2 6 हो गया, 11 हो गया और z हो गया, ये 180 हुआ तो z की वैल्यू आ गई 180 माइनस 116, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 10 में से 6 4 एंड 7 में से 1 6, तो ये बन जाएगा हमारे पास 64 डिग्री, ठीक है। ये 64 डिग्री इसका एंगल आ जाएगा हमारा, कौन सा, ये वाला z। अब फिर दोबारा हम, ये हमारा 64 डिग्री हो गया, ठीक है, ये वाला कितना हो गया 64। अब दोबारा इसकी डायग्राम बनाते हैं हम, ठीक है, दोबारा इसकी डायग्राम बनाएंगे तो ये इतनी डायग्राम बनाएंगे हम। देखिए अब जो हमने फाइंड करना है हम वो वाली डायग्राम बनाएंगे, ये वाली, यहाँ पे ओ है अब, ठीक है, जो बीच वाली डायग्राम है, बीच वाला जो फिगर है वो बनाएंगे, ये वाली O Y Z, O Y Z बनाएंगे हम, ओ वाई जेड।
ठीक है, ये ओ वाई जेड वाली हम बनाएँगे, ठीक है। तो अब हमें दिया गया है, गिवन दिया गया है हमारा, क्या हुआ है कि ये वाला इसका बाइसेक्टर है, ये O Y is the bisector of, O Y is the bisector of X Y Z, ठीक है। गिवन हमें दिया है कि O Y, O Y and O Z be the bisector of angles Y and Z respectively. ये हमें गिवन दिया गया है, दिस इज द गिवन, ठीक है। तो ये गिवन दिया गया है, गिवन दिया गया है तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, ये इसका बाइसेक्टर का 54 को 2 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 27 डिग्री, ये एंगल हमारा बन जाएगा 27 डिग्री। तो ये वाला हमारा जो हमने अभी निकाला है 64, इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा हमारा 32 डिग्री, ठीक है, ये 32 डिग्री बन जाएगा। तो so in triangle O Y Z, अब ओ वाई जेड में बात कर रहे हैं हम, ठीक है, पहले हम एक्स वाई जेड में बात कर रहे थे, अब ओ वाई जेड में बात कर रहे हैं। तो वाई एंगल जो हुआ गया वो हमारा 27 हो गया, Y angle Y is equal to 27 degree and angle Z is equal to, angle Z की वैल्यू हमने अभी निकाली है वो आ गई 32 डिग्री, 32 डिग्री, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज हमारे पास आ गई। तो अब हमारे पास O plus Y plus Z ये वाले एंगल बना के यहाँ पे, तो इसको लिखेंगे 180, ये एंगल सम प्रॉपर्टी। देखो मैं साथ साथ लिख रहा हूँ, ये बात बहुत जरूरी है, आप ऐसे छोड़ नहीं सकते, ये नहीं कह सकते कि आपने ऊपर एक बार लिख दिया अब जरूरत नहीं है, नहीं, इज नो नीड, आपको हर बार इसको लिखना ही पड़ेगा। अब ओ एंगल हमने फाइंड करना है, वाई हमारे पास 27 है और जेड हमारे पास 32 है, तो 180 यहाँ पे आएगा, एंगल ओ सॉरी यहाँ पे प्लस है, ठीक है, इज इक्वल टू, तो 180 माइनस इन दोनों को ऐड करेंगे, seven plus two nine, three plus two five, fifty nine, ठीक है। तो ये हमने इसमें ऐड कर लिया। अब क्या बचेगा यहाँ पे, 10 में से 9 1, 7 में से 5 2, तो 121, ठीक है जी। तो ये 121 डिग्री का एंगल हमारे पास जो है वो बन जाएगा। अब दो एंगल्स हमने फाइंड करने थे, जो शुरू में आप देखिए तो मैंने लिखा था यहाँ पे कौन कौन से angle, angle O and angle Z. अब ओ एंगल हमने निकाल दिया है, जेड एंगल हमने पहले निकाला था। Angle O is equal to 121 degree, angle Z is equal to जो जेड ओ वाई जेड में, ठीक है, जेड ओ वाई जेड वाला वो जेड है हमारे पास 32 डिग्री, तो ये बना 32 डिग्री, ठीक है, तीन सौ भी नहीं 32 डिग्री, ये डिग्री थोड़ी ऊपर लगानी है, ठीक है, ठीक है, in triangle O Y Z, ठीक है, है ये ही हमने बताना था, ये हमने इसकी वैल्यूज फाइंड करनी थी, वो हमने कर दी है। ठीक है जी, अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। This is the last question for this, इस लेक्चर का ये लास्ट क्वेश्चन होगा। तीन क्वेश्चन हमारे पेंडिंग है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ठीक है, तो ये हम अब करने जा रहे हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये हमारे पास एक फिगर दी हुई है, डायग्राम ये दी हुई है, जिसमें हमारे पास A B is parallel to D C. ये देखिए A B is parallel to D E, A B जो है पैरेलल है डी ई के, तो इसका मतलब ये उल्टी जेड बनेगी, ये एंगल इस 35 डिग्री ही होगा। ठीक है जी, ये बन गया हमारा, कोई बात नहीं। ये 53 है तो हमने एंगल क्या फाइंड करना है, डी सी तो हुआ पड़ा है, ये दोनों एंगल्स हमें पता है, तीसरा हम फाइंड कर लेंगे। तो चलो इस पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। इसकी डायग्राम हमने ऑलरेडी पहले ही बना के रखी है, फिर दोबारा बनाएंगे। ये वाली देखिए। ठीक है जी, तो इस डायग्राम के लिए हम ये एक उल्टी जेड ऐसे बना देंगे। ये देखिए उल्टी जेड बना दी, ये ए है, ये बी है, ये डी है, ये ई है। तो ये alternate interior angles, alternate interior angles 35, ये भी 35 क्यों है ये हम लिखेंगे अब। Angle C E C E D is equal to angle B A C, B A C और ई जो मर्जी लिखिए, ये क्यों है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ठीक है, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, इसलिए इसकी वैल्यू क्या होगी, इज इक्वल टू 35 डिग्री। अब क्या है, C E D, C E D is equal to 35 degree. ए अब नीचे वाली ट्रायंगल लेंगे, जो भी हमें नीचे वाली ट्रायंगल है हमारे पास, ये वाली सी, ये वाली जो ट्रायंगल है ये वाली हम लेंगे नीचे वाली ट्रायंगल। अब ट्रायंगल दोबारा बना लेते हैं हम इसको। ठीक है, आप डायग्राम जितनी बार बनाओगे उतना ही आपको उसका बेनिफिट होगा। ठीक है, ये सी, ये ई और ये डी। तो ई एंगल हमने अभी 35 फाइंड किया है, डी एंगल हमें पहले से ही दिया गया है। ठीक है, डी एंगल हमें 53 पहले से ही दिया गया है, तो सी हमने फाइंड करना है। ठीक है, अब हम लिखेंगे in triangle C E D angle D is equal to 53 degree, angle E is equal to 35 degree. ठीक है, टू फाइंड एंगल सी। तो एंगल सी हमने फाइंड करना है, तो इसको फाइंड करने के लिए हमारे पास क्या है, angle C plus angle D plus angle E is equal to 180 degree. इसको बोलेंगे एंगल।
सम प्रॉपर्टी, ठीक है। ये मैं फिर भी फिर आपको बता रहा हूँ, मुझे आती है ये प्रॉपर्टी, मगर फिर भी मुझे लिखनी पड़ेगी, ये भी आपको भी लिखनी है ये exam में, नहीं लिखोगे तो मार्क्स कट जाएंगे, मैं बार बार बोल रहा हूँ इस बात को, ठीक है। ये जो भी हमारे पास ज्योमेट्री का पोर्शन है इसको लिख लिख के बताते हैं हम कि ये बात इस प्रॉपर्टी से आई है, इस एग्जाम से आई है, ठीक है। जो भी exam होता है, जो भी प्रॉपर्टी होती है वो लिखनी पड़ती है हमें, ठीक है। वो आपने लिखना है इसको, बिना लिखे गुजारा नहीं होगा, मार्क्स फिर कट जाएंगे, फिर आप मुझे बोलोगे कि मार्क्स क्यों हमारे कट गए हैं। 180 डिग्री, तो angle C is equal to 180 minus इन दोनों को ऐड करेंगे 5 प्लस 3 8, 5 प्लस 3 8, ठीक है जी। तो 88 इसमें ऐड कर दे, 180 में से 88 अब सब्ट्रैक्ट होंगे तो क्या बनेगा, angle C is equal to 10 में से 2 और 7 में से 9, ठीक है जी। तो ये 92 डिग्री का हमारे पास एंगल बन जाएगा कि ये 92 डिग्री एंगल हुआ, तो यही हमने फाइंड करना था, तो यहाँ से ये हमारा आंसर बन गया। तो ये तीन क्वेश्चन थे, तीन क्वेश्चन हमने कर लिए, दो हमने थ्योरम्स देखी हैं पहले और तीन हमने क्वेश्चन किए हैं। अब आगे वाले लेक्चर में तीन हमारे क्वेश्चन हैं पेंडिंग, वो हम करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, होप सो कि आपको समझ आ गया। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। ओके बेटे, गुड लक, टेक केयर।